हेलो एवरीवन, आप सभी को हृदय गहराई से नमस्कार और इस holi पे आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं and wish you the biggest slice of happiness on this Holi and may your Holi filled with so many colours. Friends, आज holi है तो मैंने सोचा क्यों ना आपको holi से जुड़े कुछ कमाल के वर्ड्स और कुछ कमाल के सेंटेंस आपसे शेयर करूं। जिन सारे सेंटेंस को और जिन सारे वर्ड्स को आने वाले इस holi पे आप यूज़ करके बहुत ही आसानी से holi से जुड़े कुछ कमाल के वर्ड्स को सीख जाएं और अपने english conversation को, अपने english vocabulary को और भी ज़्यादा इंप्रूव करें। सो फ्रेंड्स, चलिए उन सारे वर्ड्स को एक एक करके और उन सारे सेंटेंस को एक एक करके हम देखेंगे। Well, hi everybody, it's me Amar and I welcome all of you with a big heart on Speak Angrezi, जहां आप सीखते हैं how to speak English. So friends, चलिए देखते हैं उन सारे वर्ड्स को एक एक करके। और जो हमारा सबसे पहला वर्ड होने वाला है, यानी कि holi से जुड़े जो हमारा सबसे पहला वर्ड है वो बहुत ही कॉमन है and I am hundred and one percent sure कि आप में से बहुत सारे लोगों को वो वर्ड पता होगा। वेल, वो जो हमारा वर्ड होने वाला है वो है holi. वेल, holi को हम english में क्या कहेंगे? आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि holi को हम english में holi ही बोलते हैं। एक और वर्ड है holi को आप चाहो तो कुछ इस तरीके से बोल सकते हैं, festival of colours. Yes friend, आपने बिल्कुल सही सुना, आप holi के जगह पे बोल सकते हैं festival of colours. Okay, now बढ़ते हैं अपने दूसरे, अ, वर्ड की तरफ और जो हमारा दूसरा वर्ड होने वाला है वो है रिवॉल्व। वेल, रिवॉल्व का मतलब क्या होता है? आप holi के ठीक एक, एक दिन पहले होलिका दहन करते हैं और होलिका दहन के दरमियान हम कहीं ना कहीं होलिका को क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। तो चक्कर लगाने को हम english में बोलते हैं रिवॉल्व। तो ये हम holi के ठीक एक दिन पहले करते हैं। जब भी हम चक्कर लगाते हैं तो चक्कर लगाने को ही हम english में बोलते हैं रिवॉल्व। ओके, नाउ बढ़ते हैं अपने तीसरे वर्ड की तरफ और जो हमारा तीसरा वर्ड है वो बहुत ही कमाल का है। कई बारी हम holi के दिन बोलते हैं कि आई मीन मुझे कच्चा रंग पसंद है। तो फ्रेंड्स आप सोचिए कि english में हम कच्चे रंग को क्या बोलेंगे। वेल, english में हम कच्चे रंग को बोलते हैं सॉफ्ट कलर्स। यस फ्रेंड, आपने बिल्कुल सही सुना, सॉफ्ट कलर हम बोलते हैं, आ, कच्चे रंग को। तो फ्रेंड्स जरा सा आप सोचिए कि हम पक्के रंग को क्या बोलेंगे, यानी कि जो बिल्कुल पक्का रंग रहेगा, यानी कि बिल्कुल आई मीन गाढ़ा रंग रहेगा, उसे हम कैसे बोलेंगे? पक्के कलर को हम लोग english में बोलते हैं स्ट्रॉन्ग कलर। ओके, जैसे आपका कोई फ्रेंड है, उसने बोला कि you know, I like to apply strong colour, तो पक्का कलर का, अ, कच्चा कलर का क्या हो जाएगा, सॉफ्ट कलर, और पक्के कलर का क्या हो जाएगा, strong colour. So friends, in this way आप बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं holi के दिन soft colour and strong colour. Now बढ़ते हैं अपने, अ, पांचवें वर्ड की तरफ और जो हमारा पांचवा वर्ड होने वाला है वो है गुलाल। वेल, जरा सोचिए आपकी गुलाल को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वेल, गुलाल को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं कलर्ड पाउडर। यस फ्रेंड, आपने बिल्कुल सही सुना, हम गुलाल को इंग्लिश में बोलते हैं coloured powder. Okay, now moving to the next word. और नेक्स्ट वर्ड हमारा जो होने वाला है, जैसे कई बार होली के दिन हम कुछ आई मीन पानी के गुब्बारे बनाए रहते हैं और उस पानी के गुब्बारे को किसी के ऊपर हम क्या करते हैं, थ्रो यानी कि फेंक फेंकते हैं। तो उस पानी के गुब्बारे को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वेल, पानी के गुब्बारे को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं वाटर बॉम्ब्स। यस फ्रेंड, आपने बिल्कुल सही सुना, हम पानी के गुब्बारे को इंग्लिश में बोलते हैं वाटर बॉम्ब्स। जैसे I like to I like to I like to throw water bombs, यानी कि मैं पसंद करता हूँ क्या थ्रो करना, water bombs. Okay, now moving to the next word. और जो हमारा नेक्स्ट वर्ड होने वाला है वो है उपला या आप कांडा बोलते हैं। कई बार आप सुनते होंगे कि, कि होली के ठीक एक दिन पहले उपला, तो उपला या कांडा को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं a cow dung cake. Repeat after me, it is cow dung cake. आप चाहो तो बोल सकते हैं आई मीन डंग केक, इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं, लेकिन हम उपला को इंग्लिश में बोलते हैं cow dung cake. Okay, now moving to the next word. और जो हमारा नेक्स्ट वर्ड होने वाला है वो है आप फटे या पुराने कपड़े। तो पुराने कपड़ों को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वेल, पुराने कपड़े को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं worn out clothes. Yes friend, आपने आपने बिल्कुल सही सुना, हम पुराने कपड़े को या आई मीन जो भी फटे या पुराने कपड़े होते हैं उसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं worn out clothes. Okay, now moving to the last word. और जो हमारा लास्ट वर्ड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, और जो हमारा लास्ट वर्ड है वो है पिचकारी। सोचिए हम पिचकारी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वेल, पिचकारी को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं वाटर गन। यस फ्रेंड, आपने बिल्कुल सही सुना, हम लोग पिचकारी को इंग्लिश में बोलते हैं water gun. Okay, so friends, इस तरीके से करके हमने बहुत सारे वर्ड्स को देखे जो कि होली के दिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इन इन सारे वर्ड्स को जानना। और होली पे जितने भी वर्ड्स मैंने बताए हैं ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। So try to use this all words. Now friends, बढ़ते हैं कुछ सेंटेंसेस की तरह। और जो हमारा सबसे पहला सेंटेंस होने वाला है वो है, थोड़ा सोचिए कि कई बार हम होली के दिन बोलते हैं बुरा ना मानो होली है, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? बुरा ना मानो होली है, इसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं don't mind it's Holi. Yes friend, बिल्कुल सही सुना आपने, डोंट माइंड इट्स होली. कई बार हम आ, किसी के ऊपर कलर फेंक देते हैं और फिर बोलते हैं बुरा ना मानो होली है, तो इसे हम लोग इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? Don't mind it's Holi. Now friends, बढ़ते हैं अपने दूसरे सेंटेंस की तरफ। होली के दिन कुछ इस तरीके से बोलते हैं चलो होली खेलते हैं, तो इसे हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? चलो होली खेलते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं लेट्स प्ले होली. यानी कि हम जब भी बोलते हैं चलो फ्रेंड्स के साथ खड़े होते हैं, हम बोलते हैं चलो होली खेलते हैं। In that particular situation we say let's play Holi.
आ, holi के दिन कुछ इस तरीके से बोलते हैं, उसे पकड़ो और उसके चेहरे पे आ, कलर लगाओ। तो इसे हम english में कैसे बोलेंगे? Grab him and apply the colour on to his face. तो इस तरीके से आप बोल सकते हैं grab him and apply the colours on to his face. Now एक और सेंटेंस देखते हैं। holi के दिन कुछ इस तरीके से हम बोलते हैं कि आ, आप पक्का कलर लगाओ, तो इसे हम कैसे बोलेंगे? Apply the I mean strong colour. कच्चा कच्चा कलर मत लगाओ, तो इसे हम कैसे बोलेंगे? Don't apply soft colour. Now बढ़ते हैं अपने आ, एक और सेंटेंस की तरफ। कई बार हम holi के दिन कुछ इस तरीके से बोलते हैं, मैंने उसके चेहरे को बुरी तरीके से रंग दिया है। तो इसे हम english में कैसे बोलेंगे? I have coloured his face रफली। यस फ्रेंड, आप रफली का प्रयोग करके आप बोल सकते हैं I have coloured his face रफली। कई बार हम बोलते हैं आप पिचकारी, आई मीन पिचकारी भरो, तो इसे हम कैसे बोलेंगे? I mean fill the water gun. एक और सेंटेंस को दे, देखते हैं, जैसे बोलते हैं कि पानी के गुब्बारे फेंको, तो इसे हम कैसे बोलेंगे? Throw the water bombs. Yes friend, आपने बिल्कुल सही सुना, थ्रो द वाटर बॉम्ब्स। या कुछ इस तरीके से हम बोलते हैं कि पानी के गुब्बारे बनाओ, तो इसे हम कैसे बोलेंगे? Make the water bombs. So friends, इस तरीके से you can use this all sentences and this all words I mean on this Holi, and definitely आप इस holi पे इन सारे वर्ड्स और इन सारे सेंटेंसेस को यूज़ करके बहुत ही ज़्यादा अपने english को इम्प्रूव करने वाले हैं, और ये सारे वर्ड्स और ये सारे सेंटेंसेस काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और यूजफुल होने वाला है इस holi पे। So friends, try to use this all sentences and this all words I mean on this Holi and make your Holi outstanding. I hope कि आपको ये सारे वर्ड्स और ये सारे सेंटेंसेस बहुत ही अच्छा लगा होगा। And if you know any uh, mean sentences or any words, so please let me know in the comment section. I will wait for you. Till then, keep practicing as much as you can. And I always say, if you want to speak English fluently, do only one thing, and that is stop wishing, start speaking.